जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। Uttarakhand police constable, जैसा आप सभी बच्चे जानते हैं कि आपका एग्ज़ाम बच्चों 18 दिसंबर से शुरू होने वाला है। तो अब आपके पास पाँच दिन बचे हैं। इन पाँच दिन में आप कैसी स्ट्रेटेजी करें, पाँच दिन में क्या पढ़ें क्या ना पढ़ें, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको सारी चीज़ क्लियर करूंगा और जिनके admit Card नहीं डाउनलोड हो रहे हैं उनको भी एक सोल्यूशन दूंगा। और उत्तराखंड जी के ट्रिक अगर आपको परचेज़ करना है, ठीक है, तो आप हमसे परचेज़ कर सकते हैं बच्चों, ठीक है। ज़्यादा नहीं, सेवेंटी रुपीज़ है, आप पार्ट वन और पार्ट टू दोनों ले सकते हैं, ठीक है। तो चलते हैं वीडियो को स्टार्ट करते हैं अपने। देखिए आप जब भी, अब आपको पता है पाँच दिन बचा है, कैसे पढ़ें। देखिए जो सबसे इम्पोर्टेंट है प्रीवियस ईयर पेपर तो आप मॉक लगाते रहिए, लेकिन उसके साथ साथ आपको जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है, जैसे मैं टॉपिक वाइज करता हूँ, जैसे पहला टॉपिक है आपका बांध, ठीक है, नदियाँ, ठीक है, दर्रे, नृत्य, ठीक, पर्वत श्रेणियाँ और हिमनद, ठीक है, और गुफाएं, अभयारण्य, ठीक है। इन ये जो मैंने टॉपिक बताया है मोस्ट इम्पोर्टेंट, और स्थापना वर्ष तो चलो ठीक है, ये इतने टॉपिक को आपको मैं ट्रिक के साथ देने वाला हूँ, ठीक है। आपको बस हमारे पार्ट वन को परचेज़ करना है और पार्ट वन के अंदर आपको जो चीज़ें मिलेगी ना, आप खुद बोलेंगे नहीं सर बहुत ही अच्छा है और इजी भी है, हर बच्चा उसको इजीली समझ सकता है, पढ़ सकता है। अब आपको अगर मैं ये पूछूं स्कंद गुफा कहाँ है, ठीक है, पांडु खोली गुफा कहाँ है, है आपसे गणेश गुफा पूछूं तो आप कंफ्यूजन में हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि सब देखो नाम से क्या होता है ना, हमको पर्टिकुलर अगर एक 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 क्वेश्चन को याद करने में हमें टाइम भी लगता है, कभी-कभी हम इजीली याद तो कर लेते हैं लेकिन जब पूछते हैं तो भूल जाते हैं, तो इससे आपको नेगेटिव पॉइंट है। अब थोड़ा एग्ज़ाम की स्ट्रेटेजी बताता हूँ। सौ नंबर का पेपर आने वाला है, चालीस नंबर उत्तराखंड जी के, चालीस हिंदी। देखिए हिंदी में आपको क्या-क्या चीज़ें ध्यान देनी है। देखो बच्चे बहुत से बोलते हैं छंद नहीं होता है, सर छंद में कुछ नहीं है, छंद आपका बनेगा। छंद के जो क्वेश्चन बनते हैं मात्रिक छंद से बच्चों ज़्यादा क्वेश्चन पूछेगा, ठीक है ना। अर्धसम, अर्धसम मात्रिक और सममात्रिक छंद, ये वाला, ये दो प्रकार का जो टाइप है। विषम विषम मात्रिक या सॉरी विषम आप छोड़ दीजिए, सममात्रिक और अर्धसममात्रिक को आप अच्छे से कर लेना कवर। बाकी थोड़ा सा बात करते हैं अलंकार को लेके। बच्चों के अलंकार में डाउट है। देखिए अलंकार में आपको अनुप्रास, यमक और श्लेष, ये तीन इंपॉर्टेंट बनते हैं, यमक और श्लेष, ठीक है बच्चों, ये तीनों आपको करके जाना है। अर्थ शब्दालंकार से है। अर्थालंकार में आप जो एग्जाम्पल करके जाएं तो वो आपको एक तो उपमा, उपमा का और किसका, रूपक का। ठीक है ना बच्चों। उपमा में क्या होगा, जब जब उपमेय, ठीक है, जब उपमेय की समानता उपमान से होगी, है ना। अब सीता का मुख चंद्रमा के समान है, तो ऐसे क्वेश्चन कुछ भी नाम दे दिया जाएगा, समानता दिख जाएगी, आंख बंद करके उपमा डाल दो। ठीक, रूपक पूछेगा तो रूपक में कोई समानता नहीं होगी, बस रूपक में डायरेक्ट ये बोल देंगे कविता शेरनी है, कुछ भी दे देगा तो डायरेक्ट आपको ऐसे इस तरीके से दिए जाएंगे। ठीक है, तो आप जो जो मैं टॉपिक वाइज बता रहा हूँ इन चीज़ों पे ज़्यादा फोकस करें। अब बात करते हैं समास का। समास में भी बच्चों देखो, समास में क्या क्या करना है, कैसे करना है, ये भी मैं क्लियर कर देता हूँ। सबसे पहले बात करते हैं तत्पुरुष की। तत्पुरुष में आपको डाउट था, रामनगर। देखो तत्पुरुष समास क्या कहता है कि प्रथम पद अगर आपको संज्ञावाचक दिख जाए और उत्तर पद प्रधान दिख जाए तो सीधा क्या होगा, जैसे मैं उदाहरण देता हूँ, रामनगर, रामनगर, राम क्या है, संज्ञा है, किसी वस्तु, व्यक्ति, स्थान या उसके भाव के उसको बोध को संज्ञा कहते हैं, तो राम एक संज्ञा है। अब उसके बाद देखेंगे नगर, नगर प्रधानता दिखा रहा है, रामनगर, राम का नगर। ठीक है, अब ये ऐसे जो वो दिखेंगे आपको प्रथम पद संज्ञावाचक, तो उत्तर उत्तर पद उसका प्रधान होगा, तो यानी कि तत्पुरुष समास है। बाकी कर्मधारय में क्या होगा, जब भाई विशेषण होगा, अच्छा है, अच्छी है, ये इस तरीके से चीज़ें तारीफ की जाएगी, उसमें अप्रिशिएट किया जाएगा किसी भी चीज़ को लेके, तो वो आपका प्रथम पद क्या होगा, विशेषण, और उत्तर पद विशेष्य होगा, तो ये विशेषता बताएगा। ठीक है, तो ऐसे कर्मधारय कहलाएंगे। ठीक है, तो आपको एग्जाम्पल भी हम देंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। हिंदी की कोई हिंदी की टेंशन ना लो, ठीक है ना। अब बात करते हैं किसका, आपके द्वंद्व का। ठीक है, द्वंद्व समास। देखो द्वंद्व में क्या होता है, द्वंद्व में दोनों पद क्या होते हैं, प्रधान होते हैं। ठीक है ना। अब द्वंद्व में देखना, आजकल माता पिता, तो दोनों इसमें क्या है, दोनों पद इसमें कोई भी वो नहीं होता है। ठीक है, दोनों पदों को प्रधानता दी जाती है, प्रथम पद हो उत्तर पद हो। ठीक है बच्चों, अब बाकी बात करते हैं यहाँ पे, जैसे आपका द्विगु समास है। भाई द्विगु में क्या है, द्विगु में प्रथम पद संज्ञावाचक दिख जाए, संख्यावाचक, और उत्तर पद दिख जाए आपको क्या, उत्तर पद दिख जाए संज्ञा संख्यावाचक के साथ उत्तर पद आपको जो दिखेगा ना संज्ञावाचक। ठीक है, संज्ञावाचक। ठीक है, तो ऐसे शब्द द्विगु कहलाएंगे। अब जैसे क्या है द्विगु में आप देखना, चौराहा, चौराहा, रा मतलब रास्ता, ठीक है, रास्ता, ठीक है, तो रास्ता चौ मतलब चार, दिगु मैंने क्या बोला, प्रथम पद संख्या, डिजिट वाला अगर पहला पद दिखेगा। अब देखो जैसे कैसे होता है ना, देखो जैसे जैसे क्या बोलूँ मैं कि आपको चौ रहा, चौ जमा रहा, चौराहा, ये। अब ये प्रथम पद हो गया और ये द्वितीय पद या उत्तर पद, इसको अलग अलग संज्ञा दी जाती है, संज्ञान में लोग कहते हैं इसे प्रथम पद और द्वितीय पद। चौ मतलब चार, प्रथम पद द्विगुवाचक, सॉरी संख्यावाचक, तो आंख बंद करके बोल दो द्विगु समास है। लेकिन अब बहुव्रीहि में क्या होता है, अब देखो, अब जैसे चौराहा, ठीक है, और चौरा ऑप्शन में दिए जाएंगे आपको द्विगु समास और बहुव्रीहि। तो इस कंडीशन में दोनों देखो, बहुव्रीहि में भी क्या है आपको पता है भाई, बहुव्रीहि सबका बाप है, बड़ा होता है, तो बहुव्रीहि इसका आंसर माना जाएगा। अगर बहुव्रीहि ऑप्शन में नहीं देता है तो आप द्विगु को टिक करके आएंगे, ठीक है। तो ये चीज़ें भी समझना है बच्चों यहाँ पे, ठीक है। बाकी बहुव्रीहि में पता है, बहुव्रीहि में क्या होता है, कोई पर प्रधान नहीं होता, बस तीसरे शब्द के साथ क्या दिखाता है ये, कुछ अच्छा गुण दिखाता है, विशेष बताता है किसी भी शब्द को या उसके अर्थ को, तो ये बहुव्रीहि कहलाता है। जैसे योग रूढ़ शब्द में क्या होता है, ठीक है, जब दो जब दो रूढ़ शब्द आपस में मिलकर तीसरा का कुछ नया अर्थ देंगे तो वो योग रूढ़ कहलाते हैं। तो ये समझ लीजिए जो योग रूढ़ शब्द होते हैं वैसे ही बहुव्रीहि का कुछ खेल है, <clears throat> ठीक है। अगर आपने योग रूढ़ पढ़ा होगा तो बहुव्रीहि समास को समझने के लिए आपको आसानी होगी अच्छे से, ठीक है। बाकी हिंदी के जो भी टॉपिक और है मोस्ट इंपॉर्टेंट मैंने आपको बता दिए, अलंकार, छंद और रस, ठीक है ना। अलंकार, छंद, रस और समास, ये चारों आप पढ़ के जाएं। बाकी पर्यायवाची पे भी थोड़ा फोकस करना, ठीक है। बाकी इतना ही है बच्चों वीडियो के अंदर। बाकी वीडियो अच्छी लगी है तो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, बाकी जो आपको आता है आप उसको पहले अटेम्प्ट कीजिए। बच्चे क्या करते हैं कि उसको सो, सोचते हैं कि जो मतलब लेंथ ही होता है, बड़ा होता है, उसमें टाइम वेस्ट कर देते हैं, जो नए नए कैंडिडेट होते हैं, जो फर्स्ट टाइम एग्ज़ाम को दे रहे होते हैं। तो इस तरीके से गलती नहीं करना है एग्ज़ाम के अंदर, ठीक है। बाकी बच्चों आपको कुछ भी डाउट है मैंने बता दिया है आपको। अगर हमारा उत्तराखंड जीके का ट्रिकी पार्ट चाहिए तो आप सेवेंटी रुपीज़ के अंदर परचेज़ कर सकते हैं। मैं सभी बच्चों को डिस्क्रिप्शन में भी डाला हूँ, आप लोग भी देखिए ज़रूर। और आपको इसको प्राप्त करने के लिए, अपने पास लेने के लिए क्या करना होगा, पहले तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें, उसके बाद क्या करना है, हमारे डिस्क्रिप्शन में जाइए वीडियो के, वहाँ पे ग्रुप का लिंक मिल जाएगा। ग्रुप के लिंक के बाद आप हमें मैसेज कर सकते हैं, आपकी पूरी सहायता भी की जाएगी, एक्स्ट्रा भी आपको पीडीएफ प्राप्त किए जाएंगे हमारे चैनल के माध्यम से, ठीक है। तो बच्चों वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को लाइक शेयर जरूर करें। जय हिंद, वंदे मातरम।